Welcome to the channel physics classes with devina tiwari. बहुत सारे Parallel plate capacitors अगर किसी नेटवर्क में दिए गए हैं तो उनमें किस Capacitor पर कितना चार्ज होगा, किस पर कितना Potential होगा, ये कैसे कैलकुलेट करते हैं, वीडियो शुरू से आखिरी तक जरूर देखिएगा। और हाँ, जो लोग नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Capacitors पर बेस्ड एक क्वेश्चन देखिए, बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है। तीन capacitors हैं जो 50 वोल्ट बैटरी से जोड़े गए हैं। तीनों capacitors की Capacitance अलग-अलग है। आपको बताना है इन तीनों पर चार्ज और Potential डिफरेंस कितना होगा, इनमें हम कैसे बांटेंगे हर Capacitor पे चार्ज और Potential डिफरेंस। खास बात क्या होती है, capacitors जो सीरीज में जुड़े होते हैं चार्ज सेम, और जो पैरेलल में होते हैं Potential डिफरेंस सेम। बैटरी 50 वोल्ट की है, 50 वोल्ट के Potential डिफरेंस के अक्रॉस पैरेलल में ही तो 8 माइक्रोफैराड Capacitor जुड़ा हुआ, यानी इसके अक्रॉस भी Potential डिफरेंस कितना होगा, 50 वोल्ट, और इन दोनों के अक्रॉस मिला के 50 वोल्ट होगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों का जो सीरीज कॉम्बिनेशन आएगा वो भी तो इसी 8 माइक्रोफैराड के संग पैरेलल में जुड़ा है। इतना ऑब्जर्व कर लिया करिए। अब देखिए, सबसे पहले हम निकालेंगे कि C2 और C3 जो सीरीज में जुड़े हैं उनका इक्विवेलेंट Capacitance कैसे, 1 अपॉन सी एस सीरीज में जुड़े हैं तो किसके बराबर हो जाएगा, 1 upon three plus one upon six microfarad. ये कितना हो जाएगा, 2 प्लस 1 दैट इज 3 अपॉन सिक्स। रिवर्स करना मत भूलिएगा, जल्दी जल्दी में आप 1 अपॉन सी एस को ही सी एस मान के चले जाते हैं। इससे सी एस की वैल्यू आ गई 2 माइक्रोफैराड। अब एम एन की साइड में अगर हम इसको फिर से बना लें तो एक Capacitor हो गया, वो कितने का हो गया, 2 माइक्रोफैराड का। दूसरा आपके सामने लगा ही हुआ है 8 माइक्रोफैराड का। ये दोनों कैसे जुड़े हुए हैं, दोनों की एक प्लेट एक साथ, दूसरी प्लेट दूसरे साथ, और ये 50 वोल्ट का Potential डिफरेंस। यानी कि अब आपके पास जो सर्किट आ गया उसमें 50 वोल्ट बैटरी से जो चार्ज इस पर चलेगा मान लीजिए Q डैश, और इस पर चार्ज चलेगा मान लीजिए Q डबल डैश। चार्ज अलग-अलग होंगे, सेम क्या होगा, Potential डिफरेंस इस पर भी 50 वोल्ट होगा और नेट Capacitance C2 और C3 उस पर भी 50 वोल्ट होगा। देखिए C पता है, V पता है, तो इस पर चार्ज निकाल लें। कैसे निकालेंगे, इस पर चार्ज निकालने के लिए Q dash equal to C V, तो आपके पास C है 8 माइक्रोफैराड और V है 50 वोल्ट, यानी कि जो चार्ज आ गया वो आ गया 400 माइक्रोकूलम। अगर आपसे पूछा जाता नेट Capacitance कितनी होगी, कभी-कभी सवालों में नेट Capacitance भी पूछ लेते हैं, तो अब net Capacitance of the circuit वो किसके बराबर होगी, ये 2 और 8 पैरेलल में है तो 2 प्लस 8 पैरेलल का फॉर्मूला लगा दिया, कितना आ गया 10 माइक्रोफैराड।
टोटल चार्ज निकालने के लिए Q net equal to formula वही Q equal to C V, आप क्या लगाएंगे, C net into V। इससे पूरा चार्ज कितना आ जाएगा, C net है 10 माइक्रोफैरेड इंटू V 50, कितना आ जाएगा 500 माइक्रोकूलम। पूरे में से 8 माइक्रोफैरेड, उसके अक्रॉस कितना चार्ज है 400, बचा चार्ज कितना 100, 500 माइनस 400। वो चार्ज इन दोनों Capacitor पर होगा या इस पर होगा, है ना। अब देखिए पूरा चार्ज आपके पास 500 माइक्रोकूलम है, वो 500 इस पे इस पे बटा हुआ है, Q1 डैश है 400, तो Q2 डैश कितना हो गया, Q डबल डैश 100 माइक्रोकूलम। चार्ज तो सीरीज में सेम होता है, ध्यान रखिएगा, C2 पर भी 100 माइक्रोकूलम होगा, C3 पर भी 100 माइक्रोकूलम होगा, तो तीनों पर अलग-अलग चार्ज कितना हो गया, 100 माइक्रोकूलम, 100 माइक्रोकूलम और यहाँ पर 400 माइक्रोकूलम। ये तो हो गई हर Capacitor पर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की बात। अब पोटेंशियल डिफरेंस की बात कर लें तो पोटेंशियल डिफरेंस C1 पर उतना ही होगा जितना इसके बैटरी के अक्रॉस लगा हुआ है, क्योंकि C1 ऐसे जुड़ा हुआ है बैटरी से, तो C1 के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस 50 वोल्ट ही होगा। C2 और C3 का जो नेट कॉम्बिनेशन है वो है Q डबल डैश या 2 माइक्रोफैरेड, इस पर चार्ज है Q डबल डैश, इसके अक्रॉस भी पोटेंशियल कितना है 50 वोल्ट। अगर C2 और C3 पर पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है तो मान लेते हैं कि C2 पर पोटेंशियल डिफरेंस प्लेटों के बीच V2 है। सब सारा का सारा खेल केवल यही तो फॉर्मूला आ रहा है, C equal to Q upon V, इससे V equal to Q upon C, तो यहाँ पर आप क्या लिख देंगे Q upon C2। Q कितना रखेंगे जो इस पर है, कितना 100 माइक्रोकूलम, क्योंकि यही चार्ज इन दोनों पर है, तो कितना आ जाएगा ये 100 माइक्रोकूलम, यूनिट्स का ध्यान रखिएगा, अपॉन C2 कितना है 3 माइक्रोफैरेड, इससे V2 आ गया 100 अपॉन 3 वोल्ट। इसी तरीके से V3 के लिए आप निकाल सकते हो, तो V3 इक्वल टू क्या हो जाएगा, चार्ज उस पर भी 100 माइक्रोकूलम, 100 माइक्रोकूलम है और Capacitance है C3 6, यानी कि इस पर पोटेंशियल डिफरेंस कितना हो जाएगा 100 microcoulomb upon 6 microfarad, that is 100 upon 6 volt. सवाल को चेक भी कर लीजिए, इन दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस का सम उतना ही होना चाहिए जितना अक्रॉस द 8 माइक्रोफैरेड है, जितना पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई किया गया है, क्योंकि ये दोनों का सीरीज कॉम्बिनेशन 2 माइक्रोफैरेड है, तो 2 माइक्रोफैरेड, 8 माइक्रोफैरेड, 50 वोल्ट, सारा पोटेंशियल डिफरेंस सब जगह 50-50 वोल्ट होना चाहिए। दो, ये दोनों 2 माइक्रोफैरेड ये कैसे आया है, 3 माइक्रोफैरेड और 6 माइक्रोफैरेड के सीरीज कॉम्बिनेशन से।
तो टोटल potential डिफरेंस 50 वोल्ट होना चाहिए ना, जो इसके ऊपर C2 और C3 पर है। आप देखिए C2 पर potential डिफरेंस 100 बाई थ्री, C3 पर 100 बाई सिक्स, ऐड करके आप देख लीजिए 100 बाई थ्री प्लस 100 बाई सिक्स कितना आएगा। देखिए 100 बाई थ्री प्लस 100 बाई सिक्स, वैसे तो आप इसको लिख सकते हैं 200 बाई सिक्स, कितना हो गया 300 by six, that is 50 volt. Yes, V2 और V3। तो देखिए V2 और V3 का सम 50 वोल्ट होना चाहिए क्योंकि पैरेलल में पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है। तो हर चार्ज, हर Capacitor पर चार्ज और पोटेंशियल डिफरेंस आपने कैलकुलेट कर लिया। Thank you.